हेलो दोस्तो आज मैं आपको शिखाऊंगा दुपट्टे में लेस लगाने का तरीका अंडर ग्राउंड अंडर ग्राउंड का मतलब है जो लेस का जो सिलाई करने वाला हिस्सा है वो दिखना नहीं चाहिए कपड़े के अंदर आना चाहिए देखिए हमने दुपट्टे में लेज लगाया अंडर ग्राउंड चिलाई हो रखिए यह देखिए फूल फूल दिखाई दे रहा है जो बाखी का लेस है वो दिखाई नहीं दे रहा है वो कपड़े के अंदर दबाव आ गया है उसका यह देखने में दोनों तरफ से बहुत सुन्दर लगता है तो इसको कहे शिलाई करते हैं चिले मैं आपको बताता हूं यह देखें मैंने दूपट्टे के उपर इसको लेश को रख दिया है और जितना हमारा दबाव है लेश का उतना हम कपड़ा फोल्ड करके शिलाई लगाते हूए चले जाएंगे यह दियान रखना है जो दूपट्टा सीधी तरफ से उसी तरफ हमको लेश रखना है यह देखें आराम से शिलाई करते हूए चले जाएंगे चारो तरफ इसमें आपको द्यान रखना है यह जो कपड़ा हम फोल्ड कर रहे हैं यह जो उपर कटाओ में फूल बने हूए है इसके उपर कपड़ा नहीं जाना चाहिए केवल जितना दबाव है उतना ही कपड़े लगाना है आप वीडियो को देखते रहें आराम से इसको लगाना सीख जाएंगे अब ही में थोड़ा वीडियो काट दिया है तो यूंकि लंबी नहीं हो जाए यह देखिए हमारा लेस पूरा लग गया है यहां पर जहांचे हमने शुरुआत किया तो मासे हम थोड़ा पर चड़ा के कटिंग करदेंगे और हमारा भी वरा हो जाएगा लेस हागोकों है यह देखिए मारा पूरा लेस लग गया है है अहे में आजुम आले अब फिम दूसरी सिलाई हो यंज्माज पलकी लगा देंगें है Assim कि डपल सिन हो जाएगा-idi ये देखिए हमारा दूसरा शिलाई भी लग जाएगा इस तरह दो शिलाई में ये लेस लग जाता है और इसकी फिनिसिंग बहुत अच्छी आती है ये अंडर ग्राउंड शिलाई बोलते हैं इसको लेस का केबल डिजाईन डिजाईन दिखेगा फालतु का इससा कपड़े में दब जाएगा ये देखिए हमारा तियार हो गया है ध्यान से देखिए ये देखिए दो शिलाई लगी है अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सेर जरूर करें थेंक्यू